हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूं अच्छे ही होंगे। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा भारत के बारे में कुछ ऐसी बातें जिनको जानकर आप हैरान हो जाएंगे। तो देरी ना करते हुए वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। नंबर फाइव, दोस्तों क्या आप जानते हैं कि दुनिया की मानव निर्मित सबसे बड़ी टी शर्ट को कहाँ बनाया गया है? अगर नहीं जानते तो मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों दुनिया की सबसे बड़ी मानव निर्मित टी शर्ट भारत में ही बनाई गई है। दोस्तों इस टी शर्ट की खास बात यह है कि इसे दो लाख प्लास्टिक की बोतलों को रिसाइकिल करके बनाया गया है। दोस्तों इस टी शर्ट की ऊंचाई सतहत्तर दशमलव पाँच मीटर और चौड़ाई सत्तर दशमलव आठ मीटर है। दोस्तों इसकी इतनी अधिक चौड़ाई और लंबाई के कारण ये बहुत ही विशाल दिखाई देती है। दोस्तों इसे मुंबई में प्लास्टिक इंडिया फाउंडेशन के द्वारा बनाया गया है। नंबर फोर, दोस्तों क्या आपने कभी एक ऐसे रेलवे स्टेशन का नाम सुना है जिसका आधा हिस्सा एक राज्य में आता हो और आधा हिस्सा दूसरे राज्य में आता हो? दोस्तों भारत का नवापुर एकमात्र ऐसा रेलवे स्टेशन है जिसका आधा हिस्सा महाराष्ट्र में और आधा हिस्सा गुजरात में आता है। दोस्तों रेलवे स्टेशन का प्लेटफॉर्म वाला हिस्सा गुजरात में आता है और ऑफिस वाला हिस्सा महाराष्ट्र के क्षेत्र में आता है। दोस्तों यहाँ पर एक बेंच है जिसका आधा हिस्सा गुजरात में आता है और आधा हिस्सा महाराष्ट्र में आता है। दोस्तों ये अपने आप में ही एक अजीब तरह का रेलवे स्टेशन है। नंबर थ्री, दोस्तों राजस्थान के जैसलमेर में राजकुमारी रत्नावती गर्ल्स स्कूल को इस तरह डिज़ाइन किया गया है कि बाहर चाहे जितनी तेज़ धूप या गर्मी हो, अंदर ठंडक बनी रहती है। दोस्तों ये स्कूल बाईस बीघा में बना है। इस स्कूल में चार सौ छात्रों को पढ़ाने की क्षमता है। दोस्तों इस स्कूल को बनाने में दस साल लगे थे। दोस्तों ये स्कूल अपनी डिज़ाइन और विशेषताओं के कारण पूरी दुनिया में प्रचलित हुआ है। नंबर टू, दोस्तों आपने अपने जीवन में कई तरह की अद्भुत रेलवे क्रॉसिंग देखी होंगी, लेकिन महाराष्ट्र के नागपुर में स्थित Diamond crossing बहुत ही अलग तरह की क्रॉसिंग है। दोस्तों ये नॉर्थ को साउथ से और ईस्ट को वेस्ट से जोड़ता है। दोस्तों ये दुनिया की एकमात्र अद्भुत क्रॉसिंग है। नंबर वन, दोस्तों क्या आप जानते हैं कि भारत का पहला टीवी सीरियल कौन सा है? अगर नहीं जानते तो मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों हम लोग नामक भारत का पहला टीवी धारावाहिक है। ये सात जुलाई उन्नीस सौ चौरासी को भारत के राष्ट्रीय नेटवर्क दूरदर्शन पर इसका प्रसारण शुरू हुआ था, जो उस समय भारत का एकमात्र टेलीविज़न चैनल था। ये अस्सी के दशक के एक भारतीय मध्यवर्गीय परिवार की कहानी है। दोस्तों इसी तरह के अमेजिंग जानकारी को जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।